हेलो एवरीवन, आज हम लोग JPSC civil services mains का एक टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि Paper VI में Science & Technology Development वाले पोर्शन में आता है, that is National Health Policy। ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे मेंस में एक लॉन्ग क्वेश्चन आराम से बनता है, ठीक है। तो इसी के बारे में आज देखेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ एनालिसिस नहीं है कि National Health Policy पे क्या काम किया गया है या आ, उसका कंपैरेटिव स्टडी जैसा या फिर कितना टारगेट्स पूरा हुआ, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें बेसिकली फैक्ट, फैक्ट्स है कि National Health Policy में क्या है, उसका प्रिंसिपल्स क्या है और उसका एम क्या है, टारगेट्स क्या है, बस यही सब है इसमें। तो ये सब जो है आपको बेसिकली इंट्रोडक्शन और National Health Policy के बारे में अगर पूछा जाता है तो ये आपको फैक्ट्स काम आएगा एटलीस्ट आपका फैक्चुअल पॉइंट लिखने के लिए, ठीक है। एनालिटिकल पॉइंट हमेशा करंट अफेयर से रिलेट करके लिखना पड़ता है, तो वो एज एंड when exam होगा तभी देखा जा सकता है कि उस समय स्टेटस क्या रहता है विभिन्न प्रोग्राम्स का, अलग-अलग टारगेट्स कितना पूरा हुआ, तो वो उस टाइम देखेंगे हम लोग। तो आइए देखते हैं कि इसमें फैक्चुअली है क्या National Health Policy में, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले introduction. The primary aim of National Health Policy 2017 is to inform, clarify, strengthen and prioritize the role of the government in shaping health system in all its dimensions. तो हेल्थ सिस्टम के जितने भी डायमेंशंस हैं, ठीक है, जितने भी डायमेंशंस हैं हेल्थ सिस्टम के, आप हेल्थ सिस्टम से रिलेटेड जितना भी सेक्टर सोच सकते हैं उन सबको क्या करना है, स्ट्रेंथन करना है। तो वो कौन-कौन सा हेल्थ में कौन-कौन सा सेक्टर है जिसको कि, अ, सही करने के बारे में बात किया गया है, तो वो है इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रेंथन करना है, डिजीज़ का प्रिवेलेंस रोकना है, गुड हेल्थ को प्रमोट करना है, ठीक है, क्रॉस सेक्टोरल एक्शंस को प्रमोट करना है। क्रॉस सेक्टोरल मतलब कि जैसे सफाई से हेल्थ जुड़ा हुआ है तो ministry of water resource and sanitation वाला जो है वो भी, अ, कोलेबोरेट करेगा हेल्थ मिनिस्ट्री के प्रोग्राम में। तो इस तरह क्रॉस सेक्टोरल एक्शंस को बढ़ावा देना, ठीक है, टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना, ह्यूमन रिसोर्स यानी डॉक्टर्स, नर्सेज, मिडवाइफ्स एटसेट्रा, इन सबको भी बढ़ावा देना। मेडिकल प्लूरलिज्म, मेडिकल प्लूरलिज्म मतलब कि जैसे विभिन्न सिस्टम ऑफ मेडिसिन होता है, जैसे कि आयुष मंत्रालय बनाया गया है जो अल्टरनेटिव सिस्टम्स ऑफ मेडिसिन है उसके लिए, तो होम्योपैथी होता है, आयुर्वेद होता है, यूनानी होता है, सिद्धा होता है, उसके अलावा हमारा एलोपैथिक तो है ही। तो मेडिकल प्लूरा-, प्लूरलिज्म मतलब कि जो एक आम व्यक्ति है उसके पास चॉइस होना चाहिए कि आप किस सिस्टम ऑफ मेडिसिन से, अ, अपना इलाज करवाना चाहते हैं, तो उसको भी इनकरेज करेगा अलग-अलग टाइप का, अ, मेडिकल सिस्टम्स को, ठीक है।
उसके अलावा नॉलेज बेस, ये तो आपका स्टडी से रिलेटेड है, ठीक है। फिनेंशियल प्रोटेक्शन, मतलब काफ़ी सारा पैसा खर्च हो जाता है आम जनता का, गरीब जनता का। अगर कोई मेडिकल एग्जीजेंसीज आ जाते हैं या मेडिकल इमरजेंसीज आ जाते हैं तो उसमें काफ़ी हो जाता है। तो फाइनेंशियली प्रोटेक्ट करना उनको, ठीक है, बेहतर रेगुलेशन बनाना और हेल्थ अश्योरेंस, इन सब चीज़ों को लेकर के ये पूरा प्रोग्राम आ, मतलब इसका इंट्रोडक्शन में आप ये सब लिख सकते हैं। ओके, तो अब नेक्स्ट देखते हैं क्या है इसमें। तो इससे पहले हेल्थ पॉलिसी कब आया था? तो इससे पहले जो है हेल्थ पॉलिसी वो 1983 में आया था और 2002 में आया था। तो दो हेल्थ पॉलिसी है। तो हमारा इस तरह से हम देख लिए कि 2017 वाला हमारा जो हेल्थ पॉलिसी है वो थर्ड हेल्थ पॉलिसी है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है कि जो मोस्ट रिसेंट हेल्थ पॉलिसी है वो कौन से नंबर वाला हेल्थ पॉलिसी है, तो वो थर्ड हेल्थ पॉलिसी है हमारे, इससे पहले दो आ चुका है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। तो अब आते हैं अपने National Health Policy 2017 पर कि इसका सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल क्या है आखिर ये जो पूरा पॉलिसी बनाया गया है इस चीज़ का, ठीक है। तो इसमें जो है बेसिकली ये सारा पॉइंट्स है जो कि आपको जानना चाहिए आइडियली, अगर अच्छा आंसर लिखना है तो ये पॉइंट्स आपको रटना ही पड़ेगा, क्योंकि आप अपने मन से वर्ड्स नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि ये प्रिंसिपल्स है, सिद्धांत है उसका, ठीक है। तो प्रोफेशनलिज्म, इंटीग्रिटी एंड एथिक्स लाना है इसका प्रिंसिपल में। इक्विटी है, सबको मिलना चाहिए बराबर मौका इलाज कराने का, ठीक है। अफोर्डेबिलिटी मतलब सबको, सबके बस में होना चाहिए वो फैसिलिटी, मेडिकल फैसिलिटी, ऐसा ना हो कि गरीब जनता नहीं इलाज करा पाए। यूनिवर्सैलिटी सबके लिए होना चाहिए, कोई छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। उसी तरह patient centred and quality of care सही होना चाहिए। अकाउंटेबिलिटी यानी जो कर रहा है मेडिकल फ्रेटर्निटी उसमें अकाउंटेबिलिटी होना चाहिए, कोई भी कुछ भी कर दिया और बचकर निकल गया ऐसा नहीं होना चाहिए। हर एक्शन के लिए अकाउंटेबल होना चाहिए कोई ना कोई, ठीक है। इंक्लूसिव पार्टनरशिप मतलब पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर सब मिल करके आ, काम करेगा। प्लूरलिज्म, प्लूरलिज्म जस्ट हम अभी देखें क्या होता है कि अलग अलग टाइप्स ऑफ मेडिसिन सिस्टम्स को बढ़ावा दिया जाता है। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब ऊपर से कंट्रोल नहीं होगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, विलेज लेवल पे या पंचायत लेवल पे, स्टेट लेवल पे, हर लेवल पे जो है मेडिकल सिस्टम्स अवेलेबल होना चाहिए और उनका कंट्रोल लोकली होना चाहिए, ठीक है, दैट इज़ डिसेंट्रलाइजेशन. उसी तरह डायनेमिज्म एंड एडाप्टिवनेस, यानी कि जो मेडिकल सिस्टम है हमारा वो डायनेमिक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी पे स्थिर हो गया है या एक पर्टिकुलर नॉलेज बेस पर स्थिर हो गया है, नहीं, जैसे इवॉल्व हो रहा है, डिजीज़ इवॉल्व हो रहा है या जो भी किस तरह से लोग खर्च करता है मेडिकल सिस्टम पे वो इवॉल्व हो रहा है, तो एडाप्टिव भी होना चाहिए और डायनेमिक भी होना चाहिए, मतलब स्टैगनेंट नहीं होना चाहिए। तो ये था की पॉलिसी प्रिंसिपल्स। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब आता है कि अगर National Health Policy लाया गया तो इसका ऑब्जेक्टिव्स क्या है। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव्स में ऐसा है कि देखिए आप भी इस तरह से डायग्राम बना सकते हैं अपने एग्ज़ाम में, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इनफैक्ट इससे क्या होता है कि आपका प्रेजेंटेशन बढ़ता है। तो ऑब्जेक्टिव्स जब भी लिखना होगा National Health Policy का तो आप इस तरह से ये चारों पॉइंट लिख सकते हैं। Progressively achieve universal health coverage, reinforcing trust in public health care systems, align the growth of private health care sector with public health goals and specific quantitative goals and objectives. ठीक है, तो ये चारों पॉइंट भी याद रखेंगे as objectives of the National Health Policy 2017। ठीक है, एंड नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको याद रखना भी मुश्किल है और लेकिन याद रखना ही पड़ेगा क्योंकि अगर पूछा जाता है National Health Policy के बारे में तो मोस्ट इंपॉर्टेंट यही होता है कि हमारा टारगेट्स क्या है National Health Policy के अंतर्गत, तो इसको याद रखना ज़रूरी है। तो एनी वे आपको याद करना पड़ेगा, इसमें कुछ एक्सप्लेन करने जैसा नहीं है, बट ठीक है, इसको एक बार मैं आपको बता देता हूँ। तो increase life expectancy at birth from 67.5 to 70 by 2025, तो 2025 तक 70 साल कर देना है लाइफ एक्सपेक्टेंसी। ठीक है, और टोटल फर्टिलिटी रेट उसको 2.1, 2.1 जिसको आइडियल माना जाता है, ठीक है, एक स्टेबल पॉपुलेशन के लिए, तो 2025 तक टीएफआर को 2.1 कर देना है। मोस्टली साउथ इंडियन स्टेट्स जो हैं ये ऑलरेडी अचीव कर चुके हैं, नॉर्थ इंडियन स्टेट्स जो है अभी भी उनका टीएफआर ज़्यादा है 2.1 से। नेक्स्ट देखते हैं मोर्टालिटी। ठीक है, तो इसमें टारगेट्स में अंडर फाइव मोर्टालिटी जो है less than five years old kids का, ठीक है, वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक ट्वेंटी थ्री तक ले आना है, और मैटरनल मोर्टालिटी रेट जो है उसको हंड्रेड तक ले आना है ट्वेंटी ट्वेंटी तक। तो ये सब टारगेट जो है इसको बार बार देखेंगे जब तो ऑटोमेटिक वो याद हो जाएगा कि कौन सा ट्वेंटी फाइव तक टारगेट है, कौन सा ट्वेंटी ट्वेंटी तक टारगेट है। और हर एक जो पॉइंट है, जैसे लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखे इसके पहले, ये मोर्टालिटी है इस अभी करंट स्लाइड में, तो ये सब में और भी पॉइंट्स हैं, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है मैंने वो चूज करके यहाँ पर डाला हुआ है। ठीक है, तो इस एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूँ पॉलिसी डॉक्यूमेंट तो बहुत बड़ा है, तीस पैंतीस पेज का पॉलिसी डॉक्यूमेंट है, बट डेफिनेटली ना ही आप उतना याद कर सकते हैं, ना ही आप उतना एग्जाम में लिख सकते हैं। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो है उसको पता होना चाहिए। तो अंडर फाइव फाइव मोर्टालिटी देख लिए, मैटरनल मोर्टालिटी का रेट देख लिए और इन्फेंट मोर्टालिटी का रेट देख लिए। ठीक है, तो ये सारा कम से कम under five mortality, maternal mortality और इन्फेंट मोर्टालिटी, इन तीनों को लेकर क्या टारगेट है वो आपको जानना चाहिए मोर्टालिटी के रिस्पेक्ट में।
नेक्स्ट है रिडक्शन ऑफ डिजीज़ प्रिवेलेंस। तो जो डिजीज़ है समाज में फैला हुआ, उसमें उसके लिए जो कुछ जो बहुत ज़्यादा मतलब देश के लिए परेशानी वाला सबब बना हुआ है जो डिजीज़, उनके उनका पॉइंट्स एटलीस्ट पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें से पहले देखते हैं एच आई वी एड्स का नाइन्टी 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 प्रोग्राम जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, वो पता होगा आप लोगों को। तो उस टारगेट को ट्वेंटी ट्वेंटी तक अचीव करना इस पॉलिसी में कहा गया था कि ट्वेंटी ट्वेंटी तक हम एच आई वी एड्स को लेकर डब्ल्यू एच ओ का जो नाइन्टी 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 टारगेट है उसको अचीव कर लेंगे हम। ओके, उसके अलावा लेप्रोसी ट्वेंटी एटीन तक, काला आजार ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक, ट्वेंटी सेवनटीन तक, लिम्फेटिक फैलियरेसिस जो है उसको इंडेमिक पॉकेट्स में एलिमिनेट करने की बात नहीं कर रहा है, लेकिन जहाँ पे ज़्यादा है इंडेमिक है आ, उस एरिया में दो हज़ार सत्रह तक उसको अचीव कर लेना है एलिमिनेशन, या फिर अगर एलिमिनेशन हो चुका है तो उस एलिमिनेशन को मेंटेन करना है, ऐसा नहीं कि जहाँ एलिमिनेट हो गया वहाँ फिर से हो जाए। तो यही है डिजीज़ प्रिवेलेंस को लेकर। इसके अलावा डिजीज़ प्रिवेलेंस में और क्या है, तो थर्ड पॉइंट है डिजीज़ प्रिवेलेंस में to reduce the prevalence of blindness to zero point five, zero point two five, मतलब प्रति एक हज़ार पॉपुलेशन में ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से ज़्यादा केसेस नहीं होने चाहिए ब्लाइंडनेस के, ठीक है। और डिजीज़ बर्डन जो है ब्लाइंडनेस का, उसका वन थर्ड हो जाएगा जो करंट लेवल है, मतलब करंट लेवल पे मान लिया जाए सौ लोग हैं तो वन थर्ड कर देना है उसको, यानी तैंतीस रह जाएगा, ठीक है। तो to reduce the prevalence of blindness to zero point two five per one thousand by twenty twenty five and disease burden by one third from current levels. तो ये था थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट देखते हैं, to reduce premature mortality from cardiovascular disease, cancer, diabetes और क्रोनिक रिस्पिरेटरी डिजीजेस बाय twenty five percent by twenty twenty five. यानी जब ये पॉलिसी बनाया गया उससे पहले जो प्रिवेलेंस था कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ की वजह से जल्दी मौत हो जाना, कैंसर की वजह से, डायबिटीज़ की वजह से, या फिर सांस का कोई अन्य बीमारी की वजह से, तो वो सब का दो हज़ार सत्रह के पहले जो प्रिवेलेंस था उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट से उसको रिड्यूस कर देना है। जैसे सौ था तो उसको सेवेंटी फाइव कर देना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट रिड्यूस करना है। तो ये भी एक टारगेट है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए डिजीज़ प्रिवेलेंस के बाद हेल्थ सर्विसेज को लेकर क्या टारगेट्स रखा गया है। तो हेल्थ सर्विसेज को लेकर के टारगेट्स यही है कि increase utilization of public health facilities by fifty percent from current levels by twenty twenty five. तो जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी है, सरकारी दवाखाना, सरकारी हॉस्पिटल, ठीक है, उसका इस्तेमाल बढ़ाना है जनता के बीच, कितना से, बाय फिफ्टी परसेंट, कब तक, by twenty twenty five. Okay, now second point, more than ninety percent of the newborn are fully immunized by one year of age by twenty twenty five. तो जितने भी बच्चों का जन्म हो रहा है उसमें से नब्बे प्रतिशत को एक साल के अंदर, उनके जन्म लेने के एक साल के अंदर फुल्ली इम्यूनाइज्ड करने का भी टारगेट रखा गया है 2025 तक। तो ये दोनों पॉइंट याद रखेंगे हेल्थ सर्विसेज से रिलेटेड। नेक्स्ट देखते हैं cross sectoral goals related to health. तो इसमें क्या है, first point, relative reduction in prevalence of current tobacco use by 15% by 2020 and 30% by 2025। तो जो टोबैको का इस्तेमाल है उसको कम करने का बात किया गया है बाय 15% 2020 तक उसको 15% कम कर देंगे और 2025 तक उसको 30% कम करने का प्रोग्राम है। उसके बाद access to safe water and sanitation to all by 2020, ये तो nothing to explain here. Reduction of 40% in prevalence of stunting of under 5 children by 2025। तो जो स्टंटिंग का प्रिवेलेंस है अंडर 5 चिल्ड्रन में, ठीक है, उसको भी फोर्टी परसेंट उसमें रिडक्शन लाने का बात टारगेट रखा गया है। ओके, तो अब किसी भी पॉलिसी में सबसे बड़ी बात होता है फाइनेंस का। तो फाइनेंस के बारे में क्या बोल रहा है कि increase health expenditure by government as a percentage of GDP from the existing 1.15% to 2.5% by 2025। तो अगर इस पूरे हेल्थ पॉलिसी में कोई सबसे, मतलब अगर आपको कहा जाए कि एक पॉइंट बताइए तो ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा कि हम लोगों को अपने जीडीपी का ढाई प्रतिशत हेल्थ सेक्टर में खर्च करने का टारगेट गवर्नमेंट रखा है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर जो है वो पूरे जीडीपी का ढाई परसेंट होना चाहिए 2025 तक। करेंटली अराउंड वन हॉवर करता रहता है, तो उसको 2.5% तक ले जाना है हमको। ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है decrease in proportion of households facing catastrophic health expenditure from the current levels by 2025 by 20, uh, levels by 25% by 2025। मतलब कि जितने भी हाउस होल्ड्स हैं, प्रपोर्शन है ऑफ हाउस होल्ड्स, जो कि मतलब उनके इनकम का एक बहुत बड़ा हिस्सा किसी बहुत ही कठिन मतलब प्रॉब्लमेटिक डिजीज़ अगर हो जाता है तो उस पर उन, उसका इलाज करने में ही उनका इनकम का एक बड़ा प्रपोर्शन चला जाता है। तो यही वो कह रहा है कि ऐसा हाउस होल्ड्स जिनका इनकम का एक बड़ा प्रोपोर्शन हेल्थ में चला जाता है, हेल्थ सुविधा को अवेल करने में, वैसा हाउस होल्ड का जनसंख्या जो है पच्चीस परसेंट से कम करना है। कब तक? 2025 तक। तो ये दोनों पॉइंट हेल्थ फाइनेंस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है।
ओके, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, तो ensure availability of paramedics and doctor as per Indian public health standard norm in high priority districts by 2020। तो इंडियन पब्लिक हेल्थ स्टैंडर्ड, इसके अनुसार डॉक्टर कितना होना चाहिए प्रति थाउजेंड पॉपुलेशन या वन लाख पॉपुलेशन, और अलग अलग तरह का जो इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड नॉर्म्स है वो बनाया गया है, तो उसको इंडियन पब्लिक हेल्थ स्टैंडर्ड बोलते हैं। उस स्टैंडर्ड के अनुसार डॉक्टर या पैरामेडिक्स का अवेलेबिलिटी इंश्योर करना भी एक टारगेट है under national health policy 2017। Okay, now second, increase community health volunteers to population ratio as per IPHS norm, same IPHS norm in high priority districts by 2025। तो जो कम्युनिटी हेल्थ वॉलंटियर्स हैं उनका पॉपुलेशन में उनका जनसंख्या बढ़ाना है, ठीक है, उनका रेशियो बढ़ाना है एज पर IPHS norm. कहाँ पे? हर जगह नहीं, हाई प्रायोरिटी डिस्ट्रिक्ट्स में जहाँ ज़्यादा ज़रूरत है वहाँ पे। ये भी 2025 तक करना है, ये 2020 तक था, ये 2025 तक है। ओके, सो ये था हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर। उसके बाद हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन, इसको लेकर के क्या बोला गया है या क्या टारगेट रखा गया है। तो first point is ensure district level electronic database of information on health system components by 2020। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल इलेक्ट्रॉनिक डाटाबेस का बात किया गया है डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे। Second point is strengthen the health surveillance system and establish registries for disease of public health importance by 2020। तो हेल्थ सर्विलेंस सिस्टम रजिस्ट्री बनाने का बात किया जा रहा है। रजिस्ट्री किस चीज़ का? तो पब्लिक हेल्थ डिजीज़ क्या क्या प्रिवेल कर रहा है आम जनता में, आम पॉपुलेशन में, उस सब चीज़ों का, ठीक है। तो उसको 2020 तक ऐसा एक रजिस्ट्री बनाने का बात किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है establish federated integrated health information architecture, health information exchanges and national health information network by 2025। तो इसमें क्या है कि एक कॉमन डेटाबेस बनाने का बात किया गया है, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज बनाने का बात किया जा रहा है, एक नेटवर्क की एक पेशेंट के बारे में उसका पूरा मेडिकल हिस्ट्री सुविधाजनक तरीके से उपलब्ध होना चाहिए एक डेटाबेस में, ताकि उसके जीवन काल में जब भी उसको कहीं पे जाना पड़े तो उसको पूरा डिटेल खुद ना बताना पड़े या किसी प्रकार का कोई मिसमैच ना हो वो जो बोल रहा है और जो पास्ट में उसके साथ हुआ है। तो डॉक्टर्स जो हैं इस डेटाबेस से क्लियरली समझ पाएंगे उसका मेडिकल हिस्ट्री। ओके, तो जैसे अभी हेल्थ आईडी कार्ड कुछ दिन पहले ही लॉन्च किया गया है, तो ये सब इसी पॉलिसी सब पॉलिसी को मतलब इसको ग्राउंड पे उतारने के लिए ये सब लॉन्च किया गया है। हेल्थ आईडी कार्ड अभी हाल ही में परहैप्स फिफ्टीन अगस्त को ही लॉन्च किया गया था। तो ये सब इसी के लिए है कि इन्फॉर्मेशन जो है अच्छे से डॉक्टर तक पहुंच सके।
ओके, सो ये था हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन से रिलेटेड टारगेट्स। तो पॉलिसी जो है इन सब टारगेट्स के अलावा और क्या बात करता है, तो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ भी है जिस पे पॉलिसी फोकस करने का बात करता है, जैसे कि ये सेवन प्रायोरिटी एरियाज़ है, जैसे स्वच्छ भारत अभियान पे फोकस करने का बात करता है, balanced healthy diet, regular exercise, addressing tobacco, alcohol and substance abuse, यात्री सुरक्षा, okay, so red road traffic accidents को भी कम करने का बात करता है, निर्भय नारी, महिला सुरक्षा के बारे में भी बात करता है, reduced stress and improved safety in the work place, तो ये mental health mental health wellbeing के बारे में भी बात करता है, reducing indoor and outdoor air pollution, और ये पोल्यूशन के बारे में भी बात करता है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स था। ओके, सो आई होप कि as far as fact is concern everything is clear from these slides. तो इसको जो है as a base material use कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा उस पर तो अभी नहीं बात किया जा सकता, लेकिन हाँ जब एग्ज़ाम होगा करंट अफेयर्स से रिलेट करते हुए हम देखेंगे कि इस हेल्थ पॉलिसी का क्या-क्या इम्प्लीमेंट हुआ है, इस पॉलिसी में से कौन-कौन सा पॉइंट्स एक्चुअली में इम्प्लीमेंट हुआ है, जैसे एमएमआर वगैरह का बात किया गया है या इन्फेंट मोर्टालिटी का बात किया गया है। तो अभी इन्फेंट मोर्टालिटी जैसे थर्टी टू के आसपास है, तो इसमें उससे कम का बात किया गया है। तो हम देख रहे हैं कि ज़रूरी नहीं है कि ये पूरा पॉलिसी इम्प्लीमेंट हो पाएगा अच्छे तरीके से। तो इस तरह का एक एनालिटिकल क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हेल्थ पॉलिसी कितना सक्सेसफुल हुआ। हेल्थ पॉलिसी को एक्सप्लेन करते हुए ये बताइए कि हेल्थ पॉलिसी अभी कितना सक्सेसफुल रहा है या इस हेल्थ पॉलिसी पे कितना काम हुआ है। तो वो जब क-, आ, हम लोग एग्ज़ाम के अप्रोच करेंगे तब डिस्कस करेंगे ये सब करंट अफेयर से रिलेट, रिलेट करते हुए। ओके, सो आई होप कि ये डिस्कशन आपको समझ में आया होगा, इससे कुछ फ़ायदा होगा आपको। ओके, सो अगर आपको हमारा इनिशिएटिव अच्छा लग रहा है please subscribe to our channel. फिर एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगा। Thank you.